Hello friends, welcome to the unique university. आज हम आपको एक बहुत ही बड़ी नहर के बनाने बारे में बताने वाले हैं, जो नहर मानव निर्मित है और दुनिया की सबसे बड़ी नहरों में से एक Panama nahar, जिसका नाम है canal the panama, जो कि पनामा में स्थित है। एक बड़ी सी नहर है जिसकी बहुत ही दिलचस्प कहानी है। यह एक जलयान नहर है जो कि पनामा में स्थित है और प्रशांत महासागर की अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। इस नहर की लंबाई 72 किलोमीटर तथा चौड़ाई 90 मीटर है, गहराई 12 मीटर है। यह अंतर्राष्ट्रीय जलमार्गों का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस नहर पर पनामा देश का नियंत्रण है। इसके प्रयोग से लगभग 12,875 किलोमीटर की यात्रा की बचत होती है। इस नहर का निर्माण 14 अगस्त 1914 को पूरा हुआ था। 15 अगस्त 1914 से इसमें जहाज आते जाते हैं। इससे जहाज़ों के निकलने के लिए 3 लॉक्स का निर्माण किया गया है। इसमें जलपोतों को प्रवेश कराकर पानी भरकर ऊपर उठाया जाता है, फिर आगे बढ़ते हैं। यह नहर एक झील से होकर जाती है जो कि समुद्र तल से ऊपर है, जिसके कारण लॉक्स का निर्माण किया गया है। American Society of Civil Engineers ने आधुनिक स्ट्रक्चर के 7 आश्चर्यों में से इसको स्थान दिया है। इसको बनाने में 34 करोड़ 50 लाख रुपए लगे थे, जो कि वर्तमान लागत आज के समय 8 अरब 60 करोड़ रुपए के बराबर है। 31 दिसंबर 1999 को इस नहर का प्रशासन पनामा को सौंपा गया। इसमें से जहाज़ों से निकलने की बहुत ही विचित्र व्यवस्था है। पहले लॉक में पानी भरकर जहाज को 85 फीट ऊपर उठाया जाता है। जहाज ऊपर उठने के बाद इसके दोनों तरफ इंजन लगे होते हैं जो जहाज के किनारों से टकराने से रोकते हैं, और फिर यह पहले से दूसरे लॉक में जाता है, उसके बाद तीसरे लॉक में जाता है। इस लॉक का प्रयोग दोनों तरफ किया जाता है। दुनिया भर का 5% व्यापार इसी जगह से होता है। Panama nahar से पहले 1050 फीट लंबे तथा 110 फीट चौड़े और 41.2 फीट गहराई तक के ही जहाज निकल पाते थे, परंतु अब इसको और बड़ा तथा बड़े जहाज़ों के प्रयोग के लिए और सुदृढ़ बनाया जा रहा है। यह नहर गाटून झील से होकर निकलती है। हाल ही में इसके लॉक्स में पानी भरने से और छोड़े जाने के कारण इसकी गुणवत्ता प्रभावित हुई है। इसका पानी मीठे से खारा होता जा रहा है। बात करें इसके निर्माण की तो Panama nahar को बनाने के लिए सबसे पहली योजना स्पेन के राजा और पवित्र रोमन साम्राज्य के सम्राट चार्ल्स पंचम ने सन 1534 में पास की। 1658 में स्कॉटलैंड राज्य द्वारा किया गया, जो एक स्थल मार्ग था, लेकिन विषम परिस्थितियों के कारण इसको 1700 में ही छोड़ दिया गया। 1855 में विलियम कनिश नामक इंजीनियर ने संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार के लिए काम करते हुए इसका निरीक्षण किया। इसमें फ्रांसीसियों का भी उत्साह था। 1 जनवरी 1887 को फर्नांडेज की लेसप के नेतृत्व में शुरुआत हुई, जो स्वेज नहर का निर्माण करता था। इसकी जलवैज्ञानिक अध्ययन के बगैर काम शुरू किए जाने के कारण लगभग 22,000 कर्मियों की जानें गईं। उसके बाद 1889 में यह कंपनी दिवालिया हो गई और उसने भी कार्य बंद कर दिया। फिर एक company Compagnie Nouvelle du canal de Panama बनी, इसका भी प्रयास असफल रहा। फिर अमेरिकी सरकार ने कोलंबिया के साथ संधि करते हुए इस कार्य को अमेरिकी इंजीनियरों ने संभाला और यह 1914 में बन के तैयार हो गया। इसके बाद में इसका पुनः प्रसार कार्य प्रारंभ हुआ। 2015 में इसको और विस्तारित किया गया। इसके लॉक्स में ढेर सारा पानी बर्बाद होता था, जिसकी समस्या से बचने के लिए लॉक्स के बगल में 3 बड़े बड़े चैम्बर्स का निर्माण किया गया और ढेर सारा पानी उनमें एकत्र कर लिया जाता है, जो कि जहाज को ऊपर उठाते समय वो पानी प्रयोग कर लिया जाता है बड़े बड़े पंप के द्वारा। और जहाज के निकल जाने के बाद जब जल स्तर गिराना रहता है तो यह पानी नीचे बड़े बड़े चैम्बर्स में इकट्ठा कर लिया जाता है। इस तरीके से कैनाल दी पनामा आर्थिक दृष्टि से बहुत ही उपयोगी साबित हुई। अब आप बताइए, आपको इसके बारे में जान के कैसा लगा? कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्द ही हाजिर होंगे ऐसी ही एक और दिलचस्प स्टोरी के साथ। तो दोस्तों, मज़ा आया? नहीं आया? ओ सॉरी, कोई बात नहीं, सब्सक्राइब कर लो, अगली बार आएगा पक्का है। तब तक के लिए जय हिंद, लव you all.